Prem, Bhakti Aur Virah. सभी संतों की तरह तुलसी साहिब के उपदेश में भी प्रभु प्रेम को ही परमार्थ का मुख्य आधार माना गया है। संतों के मार्ग को प्रेम मार्ग, भक्ति मार्ग या प्रेमा भक्ति का मार्ग भी कहा जाता है। परमार्थ से संबंधित साहित्य में कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग, हठ मार्ग, त्याग मार्ग, योग साधना आदि की तुलना में प्रेम मार्ग या भक्ति मार्ग को ही सर्वोत्तम माना गया है। संत महात्मा समझाते हैं कि भक्ति ऐसा साधन है जिसको भगवान ने अपने साथ मिलाप के लिए स्वयं बनाया है। अन्य सभी साधन मनुष्य के बनाए हुए हैं। प्रभु प्रेम रूप है और उसका प्रेम जीव को उसकी ओर खींचने का सबसे आसान, स्वाभाविक और शक्तिशाली साधन है। कहावत है, बस में होते आए हैं भगवान भक्त के। भक्त को भगवान और भगवान को भक्त प्यारा होता है। प्रेम से अभिप्राय वह प्रबल आकर्षण है जो प्रेम करने वाले को अपने प्रियतम की ओर आकर्षित करता है। प्रेमी का अपने ऊपर कोई नियंत्रण नहीं रहता, वह विवश होकर प्रियतम की ओर खींचा चला जाता है। प्रेमी खुद को मिटा देता है, लेकिन किसी भी हालत में प्रेम को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता। जिस प्रकार प्रेम परमात्मा का प्रसाद है, उसी प्रकार विरह भी उसी की देन है। दरअसल विरह में ही प्रेम परिपक्व होता है। यह विरह की तड़प संसार की इच्छाओं को भस्म कर देती है। विरह में प्रेमी का रोम रोम प्रियतम को याद करता है। विरह वह सीढ़ी है जो प्रेमी भक्त को प्रियतम के चरणों तक पहुंचा देती है। तुलसी साहिब की वाणी में भक्ति, प्रेम और विरह ये तीनों शब्द आपस में इस प्रकार घुल मिल गए हैं कि इन्हें एक दूसरे से अलग कर पाना आसान नहीं है। प्रेम। सभी पूर्ण संतों ने यह उपदेश दिया है कि प्रभु प्रेम रूप है। प्रेम उसके अस्तित्व का आधार है और प्रेम ही उसके साथ मिलाप का सच्चा साधन है। प्रेम कहीं बाहर से नहीं मिलता। प्रभु का अंश होने के कारण आत्मा के अंदर स्वाभाविक रूप से प्रभु का प्रेम समाया हुआ है। वर्तमान अवस्था में वह प्रेम संसार के मोह, इंद्रियों के भोगों, विषय विकारों के आकर्षण और कर्म संस्कारों के मोटे पर्दों के नीचे दबा हुआ है। संतों की संगति, प्रभु की भक्ति या नाम के अभ्यास का वास्तविक उद्देश्य अपने भीतर प्रभु प्रेम को जागृत करना है।
जैसे ही जीवात्मा को संतों की संगति द्वारा प्रभु के साथ अपने सच्चे संबंध का एहसास होता है और इस बात का ज्ञान हो जाता है कि मेरा निज घर परमात्मा का परम धाम है और मेरा वास्तविक स्वरूप मन इंद्रियाँ नहीं, बल्कि विशुद्ध आत्मा है, इसके अंदर प्रभु का प्रेम अंकुरित हो जाता है। जैसे जैसे यह प्रेम फलीभूत होता है वैसे वैसे प्रेमी समर्पण की उस अवस्था में पहुँच जाता है, जहाँ वह अपने प्रियतम के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हो जाता है। तुलसी साहब ने अपनी वाणी में प्रेम के इसी भाव को स्पष्ट करते हुए कहा है, आसिक इसक इसक आसिक से करना मौत निशानी, मुर्दा हुए करी खाक मिली अब, जब पट अमर लिखानी। तुलसी साहिब ने सच्चा आशिक उसे माना है जो अपना सिर माशूक पर कुर्बान कर दे। वह जीते जी मर जाए और मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाए। इन सब का वास्तविक अभिप्राय खुदी या हौमे को खत्म करना है। सच्चा आशिक वह है जो अपने अस्तित्व को अपने प्रियतम में समाहित कर देता है। जब तक खुदी का पर्दा है, इश्क के शिखर तक नहीं पहुँचा जा सकता। जो आशिक सच्चे दिल से माशूक से इश्क करता है, वह अपनी हस्ती मिटा देता है और उसी में समा जाता है। प्रेम ही प्रियतम के प्रति श्रद्धा और विश्वास उत्पन्न करता है। प्रेमी भक्त यह हिसाब नहीं रखता कि इतनी भक्ति का इतना फल मिलना चाहिए। जिस प्रेम में हिसाब रखा जाता है, वह प्रेम नहीं, व्यापार है। प्रेमी केवल देना जानता है, वह प्रियतम से केवल प्रियतम को ही माँगता है। तुलसी साहेब अपने शिष्य हृदय को प्रेमी भक्त का यही लक्षण बताते हुए कहते हैं, जब हृदय यह भक्त कहावे, दास भाव स्वामी को चावे। तुलसी साहेब ने प्रेम से संबंधित अपनी संपूर्ण विचारधारा का विवरण इस प्रकार दिया है। आप समझाते हैं कि परमात्मा से मिलाप का साधन उसका प्रेम है। प्रेम की कशिश ही आत्मा को निज धाम तक का लंबा सफ़र तय करने की शक्ति प्रदान करती है। उसके अंदर यह प्रेम परमेश्वर स्वयं उत्पन्न करता है। मैं पिया की बलिहार प्यार मोहि से कियो। आत्मा को निज धाम पहुंचकर इस बात की समझ आ जाती है कि वह अपने आप उससे प्रेम नहीं कर सकती थी, बल्कि उस दयालु प्रियतम ने स्वयं उसके अंदर अपना प्रेम उत्पन्न किया है और उसकी कृपा से ही वह उसकी प्रेम भरी सुखदायक सेज तक पहुँच सकी है। परमात्मा सतगुरु के रूप में जीव को अपनी पहचान कराता है और अंत में उसे अपने साथ मिला लेता है।
इस प्रकार अपना प्रेम पैदा करने वाला भी वही है, अपने साथ मिलाप की तड़प देने वाला भी वही है और अपने साथ मिलाप कराने वाला भी वही है। इस प्रेम कहानी का आदि, मध्य और अंत स्वयं परमात्मा ही है। भक्ति की महिमा। भक्ति का अर्थ पूजा या आराधना है। जिसके प्रति प्रेम हो, उसे प्रसन्न करने का यत्न ही भक्ति है। प्रियतम को याद करना, बार बार उसका ध्यान आना, उसकी महिमा करना, उसके समक्ष विनती करना आदि सभी भक्ति के अंग हैं। भक्ति भाव प्रेम से ही उत्पन्न होता है और प्रियतम के प्रति प्रेम को परिपक्व करके उसके साथ मिलाप का साधन बन जाता है। घट रामायण में से उद्धृत निम्नलिखित वाणी से तुलसी साहिब ने परमार्थ में भक्ति की महिमा और इसके महत्व का स्पष्ट शब्दों में वर्णन किया है। आप जी फरमाते हैं, बिना भक्ति उबरे नहीं भाई, तासे संतन भक्ति दृढ़ाई। भक्ति बिना जीव जम करे हाना, बिना भक्ति चौरासी खाना। बिना भक्ति कोई पार न जाई, तासे भक्ति संत ठहराई। आप जी आगे फरमाते हैं, तन मन धन संतन पर वारे, नित नित सतसंगति की लारे। दास भाव सतसंगति लीना, दीनहीन मन होई अधीना। चित्त भाव दिल मार्ग चावे, सब साधन की टहल सुहावे। आप जी आगे फरमाते हैं, भक्ति बड़ी खाड़े की धारा, जो यह करे आप जिन मारा। आपा को समझे नहीं भाई, जिन यह भक्ति गरीबी पाई। भक्ति के बिना जीव का उद्धार नहीं हो सकता और न ही उसका चौरासी से छुटकारा हो सकता है। उसे यमों द्वारा दी जाने वाली यातनाओं का भी शिकार होना पड़ता है। इसीलिए संतों ने भक्ति को दृढ़ कराया है। भक्ति भाव में जीव का अहम भाव दूर हो जाता है। वह दीन होकर निरंतर संतों की संगति और उनकी सेवा में लीन रहता है। सच्चा भक्त दुखों से घबराकर संतों की सेवा और भक्ति का मार्ग नहीं छोड़ता। इसीलिए तुलसी साहिब ने भक्ति को तलवार की धार पर चलना कहा है। तुलसी साहिब ने घट रामायण में चार प्रकार के वैराग्य, तीन प्रकार के योग, तीन प्रकार के ज्ञान और तेरह प्रकार की भक्ति का उल्लेख करते हुए शब्द के अभ्यास को सबसे श्रेष्ठ भक्ति स्वीकार किया है।
तुलसी साहब यहाँ फरमाते हैं, चारों बैरागा जोग समाधा, तीन ज्ञान गति गाई दई, नौ चारों भक्ति जो निज उक्ति, भाषी भेद सब गाई कहीं। भक्ति पदार्थ सार यह नर जग जाने नहीं, जग के विषम विकार सो सब समझे साच करे। भक्ति का महत्व समझाते हुए तुलसी साहब कहते हैं कि प्रभु प्राप्ति के लिए जीव को सबसे पहले यह अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि इंद्रियों के भोग और विषय विकार ही उसे संसार के साथ बांध कर रखने का मूल कारण है। साथ ही साथ उसे इस बात की भी समझ होनी चाहिए कि जप तप, पूजा पाठ, पुण्यदान, तीर्थव्रत, हठ मार्ग, ज्ञान मार्ग, त्याग मार्ग आदि प्रभु प्राप्ति के सच्चे साधन नहीं हैं। प्रभु प्राप्ति का सच्चा साधन उसका प्रेम, अंतर्मुख होकर की जाने वाली भक्ति, पूजा या आराधना है। अन्य कोई भी साधन इस प्रेम पूर्ण भाव का स्थान नहीं ले सकता। विरह। तुलसी साहब कहते हैं कि सतगुरु की शरण में जाकर ही जीवात्मा को एहसास होता है कि वह तो अपने प्रभु रूपी प्रियतम से युगों युगों से बिछड़ी हुई है और उसके वियोग में भटकती हुई अनेक प्रकार के दुख भोग रही है। उसे परम सुख प्रभु के मिलाप से ही मिल सकता है। ऐसे में जीवात्मा में विरह जागृत हो जाता है और वह विरह में व्याकुल होने लगती है। इस विरह का वर्णन तुलसी साहब की वाणी में इस प्रकार है। मैं सतगुरु की दासी, अमरपुर केरी निवासी। मोरे पिया ने मोहे पिहर पठाई, बहुत दिवस रही पासी। अब मोहे नैहर नीक न लागे, निसदिन रहूं री उदासी। मात पिता भैया भौजाई, परीरी प्रेम की फांसी। माया मोह जाल विधि बांधी, बसी पास बुध नासी। अब चित्त चैन मोर नहीं पावे, बसू जाए पिया पासी। कहार भेज करी डोलिया पठावो, आऊं दीपक चढ़ी चासी। तुलसीदास पिया बिन प्यारी, व्याकुल बिरह अविनाशी। इस प्रसंग में तुलसी साहब ने कुछ महत्वपूर्ण रहस्य उजागर किए हैं। मेरे प्रियतम परमेश्वर ने मुझे इस मृत्युलोक में भेजा था। मैं बहुत समय से इस देश में रह रही हूँ। जब से मुझे प्रभु रूपी प्रियतम के साथ अपने रिश्ते के बारे में पता चला है और अपने निज धाम की जानकारी मिली है, मुझे यह देश अच्छा नहीं लगता और मैं प्रियतम के साथ मिलाप के लिए बहुत व्याकुल हूँ।
जब से मेरे अंदर प्रियतम की याद समा गई है, मुझे माया रूपी संसार, सगे संबंधियों तथा शक्लों और पदार्थों का मोह बंधन के समान प्रतीत होने लगे हैं। प्रियतम के साथ मिलाप के लिए मैंने सतगुरु की शरण ली है। वह अमरपुर अर्थात मेरे प्रियतम के अविनाशी धाम से आए हैं और वही मुझे वहां वापस लेकर जा सकते हैं। अपने प्रियतम के बिना मेरे लिए इस देश में रह पाना असंभव हो गया है। मेरे प्रियतम ने मेरी व्यथा को देखकर स्वयं ही मेरा सतगुरु के साथ मिलाप करवा दिया है और उसने मेरे मार्ग को शब्द की ज्योति से रोशन कर दिया है, ताकि मैं उसकी सहायता से प्रेम पूर्वक प्रियतम के घर अर्थात निज धाम वापस पहुंच जाऊं। तुलसी साहिब ने जीवात्मा की विरह अवस्था का जो चित्र दर्शाया है, उसमें प्रभु प्रियतम के साथ मिलाप के लिए तड़प स्पष्ट दिखाई देती है। सखी मोहे नींद न आवे री, एरी बैरन बिरह जगावे। सूनी सेज पिया बिन व्याकुल, पीर सतावे री। रैन न चैन दिवस दुख व्यापै, जग नहीं भावे री। तड़फत बदन बिना सुख साइयां, सब जरि जावे री। विषधर लहर डसे नागिन सी, ज्यों जस खावे री। देवै मौत दई बिरहन को, होते मरि जावे री। कैफ बिना तुलसी तन सूखे, जिय तरसावे री। वे कहते हैं, हे सखी, प्रियतम से जुदाई का दर्द मुझे पल भर के लिए भी सोने नहीं देता। प्रियतम के बिना यह सेज मेरी व्याकुलता को, मेरे दर्द को और अधिक बढ़ा देती है। मुझे यह संसार अच्छा नहीं लगता। मुझे न दिन में चैन है, न रात में। प्रियतम के मिलाप के बिना मैं ऐसे तड़प रही हूं जैसे मुझे अग्नि जला रही हो। मुझे ऐसा लगता है जैसे विषैले सांप ने मुझे डस लिया हो और हृदय को तीर ने बेध दिया हो। ऐसे जीवन से तो मृत्यु भली है, इससे तो आग में जलकर राख हो जाना ही बेहतर है। जिस प्रकार नशा करने वाला नशे के बिना बेचैन होकर तड़प उठता है, उसी प्रकार मैं प्रियतम के वियोग में तड़प रही हूं और मेरा हृदय प्रियतम के दीदार के लिए व्याकुल है। तुलसी साहिब फरमाते हैं, सखी समझी सूर सहूर सुनि के, बदन बिच सुधि बुधि गई। करूं कवन भवन उपाव बिन बस, नेक मधुकर बस नहीं।
मिली पांच तीन पचीस निस दिन, गांठ गुण बंधन भई। भई बेबस बस नहीं दाव लागे, दृढ़ निमख नहीं आवही। धरि हाथ पटकी पुकारी पिव संग, हारी जीव संग हटि रही। कहूं ठौर मोर न जोर चाले, आली विपति कछु का कही। वाणी के इस अंश में भी तुलसी साहिब ने जीव की विरह व्यथा का बड़ा मार्मिक चित्रण किया है। विरह से व्याकुल आत्मा पुकार उठती है, हे सखी, जब से मुझे प्रियतम से विरह का एहसास हुआ है, मुझे अपनी सुध-बुध नहीं रही, मुझे कोई उपाय नहीं सूझता और कुछ भी मेरे बस में नहीं है। मन रूपी भंवरा पल भर के लिए भी वश में नहीं आता। यह मन दिन रात पांच विकारों, तीन गुणों और पच्चीस प्रकृतियों के वश में रहता है। जड़ मन और चेतन आत्मा की गांठ बंधी हुई है। मैं विवश हूं, मेरा कोई जोर नहीं चलता और मेरा मन पल भर के लिए भी स्थिर नहीं रहता। मैं विलाप करती हुई दुहाई दे रही हूं, परंतु प्रियतम का साथ नसीब नहीं होता। मुझे कोई ठिकाना नजर नहीं आता। मैं पूरी तरह बेबस हूं और कुछ समझ नहीं पा रही हूं कि अपनी पीड़ा किसे और कैसे बताऊं। तुलसी साहब कहते हैं कि अपने प्रियतम की विरह सहन न कर पाने की दशा में जीवात्मा की व्याकुलता बढ़ती ही जाती है। तुलसी साहब समझाते हैं, व्याकुल बिरह दीवानी, झड़े नित नैनन पानी, हरदम पीर पिया की खटके, सुधि बुधि बदन हिरानी, होश हवास नहीं कुछ तन में, बेदम जीव भुलानी, बहु तरंग चित चेतन नाही, मन मुर्दे की बानी, नाड़ी बैद बिथा नहीं जाने, क्यों औषध दे आनी, हिये में दाग जिगर के अंदर, क्या कहीं दर्द बखानी, सतगुरु बैद बिथा पहचाने, बूटी है उनकी जानी, तुलसी यह रोग रोगिया बूझे, जिनको पीर पिरानी। प्रियतम के वियोग में व्याकुल विरहणी आत्मा पगली दीवानी हो जाती है। विरह की वेदना से प्रेम के वश में होकर आंसू बहाती रहती है। उसे अपनी सुध-बुध नहीं रहती। वह मुर्दे की तरह बेजान हो जाती है। उसके मुंह से बात तक नहीं निकलती।
सांसारिक रोगों का इलाज करने वाले वैद्य के पास हृदय की पीड़ा का इलाज नहीं होता। इस पीड़ा को केवल सतगुरु रूपी राजवैद्य ही जानता है और वही इस रोग के इलाज की संजीवनी बूटी देता है। प्रेम के रोगी की पीड़ा केवल इस रोग से पीड़ित प्रेमी ही जान सकते हैं। तुलसी साहब इस बारे में फरमाते हैं, जल बिन मीन स्वात बिन पपीहा, प्यास रटत जस पिया बिन जिया भटके। थिर के ही भांति करूँ पिया के बिना आली। नहीं आड़ पकड़ी कहूँ अटके, तड़फत प्राण बिकल तन तुलसी, भंवर चक्र बिच चित धरी धरी पटके। यहाँ कुछ दृष्टांत देकर तुलसी साहिब आत्मा की विरह वेदना का वर्णन कर रहे हैं। वे कहते हैं कि जो हालत पानी से अलग हुई मछली की होती है, जो हालत पपीहे की स्वाति बूंद के बिना होती है, वही दशा प्रभु रूपी प्रियतम से बिछड़ी प्रेमी जीवात्मा की होती है। वह हमेशा बेचैन रहती है, उसे कहीं कोई सहारा दिखाई नहीं देता। वह तड़पती है, बेचैन रहती है। जिस प्रकार भंवर में फंसा व्यक्ति लहरों के थपेड़े से इधर उधर पटका जाता है, उसी प्रकार प्रभु प्रेम के भंवर में फंसी आत्मा विरह की पीड़ा से तड़पती है। तुलसी साहब फरमा रहे हैं, सुन ज्ञान ध्यान न कान माने, बिकल तन मन बिच लई, तुलसी बिरह बेहाल हिये में, मौत दिन देवै दई। कौन विधि कहाँ करो री दैया, हियरे उठत हिलोर, पिय की पीर नीर मछरी ज्यों, मैं तड़फों बिन तोर। तुलसी मौत देवे बिरहन को, जियरा सहे दुख मोर। पिया पीर दुख दर्द की, कासे करूँ गुहार, मारी कटारी मरी रहूँ, गहूं विपत सिर भार। तुलसी साहब कहते हैं कि वियोग के असहनीय दुख से व्याकुल विरहणी ऐसे दुखदायक जीवन से मर जाना बेहतर समझती है। विरह से व्याकुल आत्मा प्रभु प्रियतम से मिलाप न होने के कारण हताश होकर विलाप करती हुई कहती है, ज्ञान ध्यान की बातों का अब मुझ पर कोई प्रभाव नहीं होता। मेरा तन मन व्याकुल हो रहा है। विरह ने मेरे हृदय को बेहाल कर दिया है। ऐसे जीवन से तो मौत अच्छी है, क्योंकि तुम्हारे बिना मैं मछली की तरह तड़प रही हूँ। विरह के दुख को सहन करते करते मैं बेहाल हो गई हूँ। अब तो मौत की ही पुकार करने लगी हूँ।
मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं अपने प्रियतम के विरह के दुख दर्द की गुहार किससे करूँ। अब तो बस एक ही रास्ता नज़र आ रहा है कि मैं कटारी मारकर मौत को गले लगा लूँ। विरह दुखदायक प्रतीत होता है, परंतु वास्तव में यह प्रेमी की सबसे बड़ी संपत्ति है। विरह की पीड़ा ही जीवात्मा को जगत और इंद्रियों के भोगों की ओर से उपराम करती है। विरह की यह असहनीय तड़प ही जीवात्मा के अंदर भक्ति भाव उत्पन्न करती है। यही इसे प्रियतम के नाम के सुमरन और ध्यान में मग्न होने की प्रेरणा देती है और यही अंत में प्रियतम के साथ जीवात्मा के मिलाप का साधन बन जाती है। तुलसी साहब फरमा रहे हैं, जिन पिय की बिरहा बसै, छिन छिन छीन शरीर, नैन नीर ढुरी ढुरी बहें, कसके तन मन पीर। प्रेम प्रीति नदिया बहें, सावन भादो मास, राति दिवस लागी रहूँ, बरसैं झड़ी निसबास। पिय की पीर पल पल बसै, सूरति अंत न जाई, जैसे चंद चकोर को निरखत नाहि अघाई। गरज घुमर बदरी बहे, चमके चम चम बीज, मोर सोर पियु पियु करे, तड़फ तड़फ तन चीज। धुन सुनि धीर न आवही, पाति लिखूं पिय पास, मन सूरत कासिद करूँ, पहुँचे अगम निवास। खबर खुशी पिय की सुनूं, हरखत हिया हित मोर, तुलसी तलब पिय की लगी, जग तिनका अस तोर। जिस आत्मा रूपी प्रेमिका के हृदय में प्रभु रूपी प्रियतम का प्रेम बस जाता है, उसे उसकी जुदाई की पीड़ा हर पल व्याकुल करती रहती है। उसकी आँखों से सावन भादों की वर्षा की तरह लगातार आंसुओं की झड़ी लगी रहती है। जिस प्रकार चकोर अपना ध्यान पल भर के लिए भी चाँद से नहीं हटाना चाहता, उसी तरह विरहणी पल भर के लिए भी प्रियतम के ध्यान के बिना नहीं रहना चाहती। बादल गरजते हैं, बिजली चमकती है और मोर खुशी से नाचता हुआ गाता है। यह सब देखकर प्रेमिका का मन प्रियतम की ओर खिंचा चला जाता है और वह प्रियतम के वियोग में तड़पने लगती है। उसे अंदर शब्द की ध्वनि सुनाई देती है, जिससे प्रियतम के साथ मिलाप की चाहत और अधिक प्रबल हो जाती है और वह मन और ध्यान को कासिद यानी संदेश वाहक बनाती है और प्रियतम को संदेश भेजती है कि मैं तुम्हारे अगम धाम पहुँचने के लिए तरस रही हूँ।
यदि उसे प्रियतम के आगमन का प्रसन्नता भरा संदेश मिल जाए तो उसका हृदय खुशी से भर जाता है। उसने सांसारिक संबंधों का मोह त्याग दिया है। अब उसके अंदर केवल प्रभु रूपी प्रियतम के मिलाप की चाहत रह गई है। प्रभु मिलाप का सुख। विरह से व्याकुल आत्मा अपने प्रभु रूपी प्रियतम से मिलाप करके अनंत आनंद में लीन हो जाती है। इसी आनंदमयी दृश्य का तुलसी साहब ने अपनी वाणी में इस प्रकार चित्रण किया है। अली अलबेली नार पार पिया पे चली, सुंदर कीन सिंगार सार श्रुति से मिली। चढ़ी महल पर धाय राह रबी कोट है, जैसे प्रीत चकोर चंद चित चोट है। अधर अटारी माहे लगन पिया से लगी, जैसे डोर पतंग संग रंग में पगी। देखी पिया को रूप भूप कोई ना लपै, ज्यो भुवंग मणि भाव भूमि भूमि दिपै। तेज पुंज पिया देस भेष कहो को लखै, ऐसा अगम अनूप जाय कहो को सकै। मैं पिया की बलिहार प्यार मोहि से कियो, दीन पलंग सुख साज काज रहशो हियो। जाऊं नित नित सैल केल पति से करो, जिन की तिन को लाज काज पति से सरो। तुलसी कहें विचार सार सबसे कही, बिन सतगुरु नहीं पार भिन्न कैसे भई। इस प्रसंग में तुलसी साहिब ने प्रेम के रंग में रंगी आत्मा का मृत्युलोक से परमेश्वर के निज धाम वापस जाने का वर्णन किया है। पति की प्रिय अलबेली नारी प्रेम और भक्ति का श्रृंगार करके प्रियतम के महल की ओर ऊपर की तरफ बढ़ रही है। उसके मार्ग में शब्द के सूर्य का अनंत प्रकाश है। जिस प्रकार चकोर पल भर के लिए भी चांद से ध्यान हटाना नहीं चाहता और पतंग डोर के सहारे आकाश में ऊपर की ओर उड़ती जाती है, आत्मा भी निरंतर प्रियतम का ध्यान करती हुई प्रेम और लगन से अंतर के आकाश में रहने वाले प्रियतम के महल की तरफ तेजी से बढ़ती चली जाती है। आकाश में रहने वाले प्रियतम के सामने राजा महाराजाओं का तेज भी फीका पड़ जाता है। जिस प्रकार सांप के सिर पर मणि चमकती है, इसी प्रकार आंतरिक मंडल अनंत प्रकाश से जगमगा रहे हैं। वह प्रियतम प्रकाश रूप है और उसके निज धाम का अनुपम प्रकाश अवर्णनीय है। वह प्यारा प्रियतम और उसका अगम अथाह धाम इंद्रियों की पहुंच से परे है।
अपने प्रियतम से मिल चुकी सुहागन को उसकी संगति में अनंत आनंद की प्राप्ति होती है। जिनकी तिनको लाज काज पति से सरौं। जिस प्रेम रूप और आनंद रूप पति की वह नारी है, उसके हुक्म से ही उससे बिछड़ी हुई है और केवल उसकी दया से ही पुनः उससे मिलाप कर सकती है। बिन सतगुरु नहीं पार, भिन्न कैसे भई। पूरे गुरु के मिलाप के बिना जीवात्मा न तो परमात्मा से वियोग का कारण समझ सकती है और न ही उससे मिलाप का परम आनंद प्राप्त कर सकती है।